तो फाइनली गाइज आजियो का मेगा दिवाली सेल अब जो है वो शुरू हो चुका है एंड इस सेल में गाइज हमें फिर से काफ़ी अच्छे जो डिस्काउंट्स है वो देखने को मिल रहे हैं नाइकी के शूज़ के ऊपर। एंड इस वीडियो में गाइज मैं आपको नाइकी के कुछ जो बेस्ट शूज़ है वो रिकमेंड करूंगा जो कि आपको इस सेल में काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे जो है वो मिल सकता है। साथ ही में गाइज कौन सा डिस्काउंटेड कूपन आपको यूज़ करना चाहिए ताकि आपको और कम प्राइस में ये शूज़ मिल पाए, ये भी मैं आपको बताऊँगा ताकि आपको बेस्ट से बेस्ट जो डील है वो मिल सके। तो वीडियो पूरा एंड तक देखते रहिए ताकि आपको ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल जाए। तो चलिए गाइज देखते हैं कि नाइकी के कौन से शूज़ आपको इस सेल में जो है वो बाय करना चाहिए एंड किसके ऊपर आपको बेस्ट डिस्काउंट मिल सकता है। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे नाइकी के Quest 6 रनिंग शूज़। अब ये जो शूज़ है गाइज वो क्वेस्ट सीरीज़ के सबसे लेटेस्ट शूज़ है। इसके पहले Quest 5, क्वेस्ट 4 ये सारे शूज़ जो है वो लॉन्च हुए थे एंड Quest 6 लेटेस्ट लॉन्च है। एंड इसमें गाइज काफ़ी सारे जो इंप्रूवमेंट्स है वो किए हुए हैं। जैसे गाइज यहाँ पे कॉम्फी राइड की जो कुशनिंग है वो मिल जाएगी जो कि सुपर सॉफ्ट रहती है एंड रनिंग में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प जो है वो हो जाती है। साथ ही में गाइज इसकी जो मैश की क्वालिटी है वो भी बहुत अच्छी है। आपको थ्रू आउट शूज़ जो है वो काफ़ी सारे होल्स मिल जाएंगे जिससे ब्रीदिंग जो है वो बहुत अच्छी हो जाती है इन शूज़ की। साथ ही में गाइज वॉफल शेप का यहाँ पे आपको आउटर सोल जो है वो मिल जाता है जिससे ओवरऑल जो ग्रिप है वो भी बहुत अच्छी मिल जाएगी आपको इन शूज़ में। तो ओवरऑल गाइज एक बहुत ही अच्छा पैकेज है जिसमें आप रनिंग भी कर सकते हो, डेली यूज़ करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस भी है जिससे अगर आपको कहीं पे पहन के भी जाना है तो ईजिली ये जो शूज़ है वो आपके आउटफिट पे भी जो है वो जा सकते हैं। तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। कलर ऑप्शन भी काफ़ी सारे आपको जो है वो मिल जाएंगे, साइजेस भी जो है वो मिल जाते हैं। एंड इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है प्राइस। अभी बहुत सारे बड़े बड़े सेल्स जो है वो आए थे बट तब भी इन शूज़ के ऊपर कोई भी जो डिस्काउंट है वो हमें देखने को नहीं मिला। बट फाइनली अभी यहाँ पे जो डिस्काउंट है वो आ चुका है। फिलहाल जो प्राइस है वो है पाँच हज़ार के आसपास एंड आजियो पे काफ़ी सारे जो कूपन कोड है वो भी रहते हैं तो पाँच सौ छः सौ रुपये का डिस्काउंट आराम से कूपन कोड से मिल जाता है। उसके ऊपर अगर आप क्रेडिट कार्ड का यूज़ वगैरह करते हो तो चार हज़ार दो सौ तीन सौ के आसपास आराम से ये जो शूज़ है वो मिल सकते हैं। या फिर अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है एंड आप बस पहली बार बाय कर रहे हो तो तीन सौ चार सौ का आराम से कूपन कोड मिल जाएगा, तो आराम से आप इन शूज़ को पाँच हज़ार के अंदर जो है वो बाय कर पाओगे। तो एक बहुत ही अच्छी डील आपके लिए जो है वो रह सकती है एंड इन शूज़ के लिए आप जो है वो जा सकते हो। लिंक मैं आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। अगर आपका जो बजट है वो इतना ज़्यादा नहीं है एंड तब भी आप एक नाइकी का अच्छा शू बाय करना चाहते हो तो फिर गाइज आपके लिए नाइकी का जो Quest 5 है वो मैं आपको जो है वो सजेस्ट करूँगा। ये भी जो शू है गाइज एक बहुत अच्छा ऑप्शन है एंड इसमें भी गाइज आप थोड़ी बहुत रनिंग कर सकते हो, डेली यूज़ करना है तो वो भी आप जो है वो कर सकते हो। इसकी जो मैश की क्वालिटी है वो भी अच्छी रहती है। अगर आप एक डेढ़ साल भी यूज़ करोगे तो भी ऐसा कोई भी जो प्रॉब्लम है वो फेस नहीं करना पड़ेगा आपको इन शूज़ में। तो डेली वेयर के लिए अगर आपको चाहिए या फिर कॉलेज में पहन के जाना है एंड एक अच्छा ऑप्शन चाहिए, स्पोर्ट्स भी खेल सकते हो, तो इन शूज़ के लिए आप जो है वो जा सकते हो। अभी फ़िलहाल जो प्राइस है वो भी काफ़ी कम है, ढाई हज़ार के आसपास प्राइस है, जिसमें अगर आप कूपन कोड वगैरह यूज़ करते हो तो आराम से दो हज़ार दो सौ या फिर दो हज़ार तीन सौ उससे भी कम आराम से ये जो शूज़ है वो आपको मिल सकते हैं।
लिंक मैं आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पे और एक ऑप्शन होता है कि अगर आप रिटर्न नहीं करोगे, नो रिटर्न का एक कूपन कोड होता है तो उससे और डिस्काउंट मिलता है, तो 2100 इसके आसपास भी आपको ये जो शूज़ है वो मिल सकते हैं। तो एक अच्छी डील आपके लिए जो शूज़ है वो रह सकता है, तो इनके लिए आप जा सकते हो, एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। फिर नेक्स्ट है गाइस यहाँ पे नाइकी के Revolution 7 रनिंग शूज़। अब इसके ऊपर डिटेल रिव्यू वीडियो मैंने बनाया है, आप जाके देख सकते हो कि ओवरऑल ये जो शूज़ है वो कैसे है। रनिंग के लिए इतना ज़्यादा मैं जो है वो रिकमेंड नहीं करूँगा, बट डेली यूज़ के लिए गाइस ये जो शूज़ है वो बहुत अच्छा है, काफ़ी कंफर्टेबल है। एंड जिनका जो फुट है वो थोड़ा वाइड होता है उनके लिए भी गाइस ये जो शूज़ है वो बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा गाइस ये शूज़ भी, अगर आपको डेली यूज़ के लिए चाहिए तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, जिम में भी आप पहन सकते हो। मुझे ऐसा कभी भी प्रॉब्लम नहीं आया इन शूज़ को पहनने के बाद, अभी भी मैं इन शूज़ का जो यूज़ है वो करता हूँ एंड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैश की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है एंड फटने के चांसेस भी जो है वो नहीं रहते, तो लॉन्ग टाइम तक अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो ये शू आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन रह सकता है एंड कंफर्ट भी बहुत अच्छा मिलेगा। प्राइस है सत्ताईस सौ के आसपास, बट अगर आप सर्च करोगे या फिर यहाँ पे भी आप देख सकते हो यूज़ कोड दीपावली ये वाला एंड तेईस सौ के आसपास आपको ये जो शूज़ है वो मिल जाएगा, जिसमें अगर आप क्रेडिट कार्ड वगैरह यूज़ करते हो तो और भी कम प्राइस में आपको ये जो शूज़ है वो मिल जाएंगे। तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है डेली वेयर के लिए या फिर जिम वगैरह में पहनने के लिए, कॉलेज के लिए तो बेस्ट ऑप्शन है, तो इनके लिए आप जो है वो जा सकते हो। फिर नेक्स्ट है गाइज यहाँ पे नाइकी के Winflo 10। अब इन शूज़ को मैं काफ़ी टाइम से जो है वो रिकमेंड करता आ रहा हूँ एंड ये one of the best shoes है गाइज। अगर आपको रनिंग के लिए चाहिए या फिर कोई भी एक्टिविटी के लिए चाहिए तो ये शूज़ गाइज एक बहुत अच्छा ऑप्शन रह सकता है। प्राइस भी अभी काफ़ी कम हो चुका है, इनका जो एमआरपी है वो आठ हज़ार के आसपास था, बट अभी ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के डिस्काउंट पे ये जो शूज़ है वो मिल रहा है। इसमें भी गाइज और डिस्काउंट आपको जो है वो मिल जाएगा, जिसमें आप आराम से इन्हें चार हज़ार या फिर इसके अंदर भी जो है वो बाय कर पाओगे। तो ये तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसका भी डिटेल रिव्यू मैंने आपके लिए जो है वो बनाया है, वो आप जो है वो देख सकते हो। एंड इसके लिए गाइज आप अदर वेबसाइट भी जो है वो एक बार चेक कर सकते हो, वहाँ पे अभी आपको इसके ऊपर डिस्काउंट मिल सकता है। बट अगर आजियो से लेना है तो एक अच्छा प्राइस आपको भी यहाँ पे जो है वो मिल सकता है। चार हज़ार के अंदर अगर आपको ये शूज़ मिलते हैं तो ज़रूर आप इनके लिए जा सकते हो। फिलहाल साढ़े चार हज़ार के आसपास प्राइस है। अगर आपको एक अच्छा कूपन कोड मिल जाता है या फिर फर्स्ट टाइम आप आजियो से बाय करते हो तो चार हज़ार के अंदर आपको आराम से ये जो शू है वो मिल जाएगा। एंड ये मैं पर्सनली भी यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ही अच्छा शू है, ज़रूर आप इनके लिए जो है वो जा सकते हो। फिर एक गाइस इसका ही और एक बड़ा भाई जो कि अभी अभी लॉन्च हुआ है, जैसे क्वेस्ट सीरीज़ में जो क्वेस्ट सिक्स है वो लेटेस्ट है, तो वैसे गाइस विनफ्लो में जो Winflo 11 है ये लेटेस्ट शू है। अब ये जो शू है गाइस इसका भी मैंने जो है वो बुलाया है, इसका भी अभी आपको जल्दी रिव्यू वीडियो जो है वो मिल जाएगा। ये भी शूज़ मुझे बहुत पसंद आए। अगर आप कंपेयर करते हो कि Winflo 10 अच्छा है या फिर 11, तो आप बहुत ही रनिंग करते हो तो Winflo 11 के लिए जा सकते हो। अगर आप थोड़ी बहुत रनिंग करते हो एंड डेली यूज़ के लिए बाय करना चाहते हो तो फिर Winflo 10 आपके लिए बड़ी ऑप्शन जो है वो रह सकता है। बाकी Winflo 11 में भी काफ़ी सारे जो इंप्रूवमेंट्स है वो किए हुए हैं। यहाँ पे गाइस थ्री पॉइंट ओ कुशनॉल का जो यूज़ है वो किया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा है एंड काफ़ी सॉफ्ट इसका मिडसोल है, ग्रिप भी बहुत अच्छी मिल जाती है, तो रनिंग के लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन ये जो शू है वो रह सकता है। फिलहाल प्राइस है गाइज साढ़े छः हज़ार के आसपास, बट ट्राई करना कि इनको साढ़े पाँच के आसपास बाय करना, उससे ज़्यादा मत देना बिकॉज इनके ऊपर हमें जो डिस्काउंट है वो देखने को मिले थे एंड चार साढ़े चार हज़ार के पास ये जो शूज़ है वो आ जाएंगे आराम से, तो इन्हें आप ले सकते हो। अगर पाँच हज़ार के अंदर मिलते हैं तो एक बहुत ही अच्छी डील आपको जो है वो मिल सकती है एंड बहुत ही अच्छे शू रहेंगे। अगर आप रनिंग परस्पेक्टिव से बाय करना चाहते हो तो लिंक आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट शू की ओर जो कि है गाइज नाइकी के जर्नी रन शूज़। अब इन शूज़ में काफ़ी डिमांड आ रही थी कि इन शूज़ का रिव्यू बनाओ, तो इनके ऊपर भी जल्दी रिव्यू आ जाएगा। तो जैसे क्वेस्ट सीरीज़ में क्वेस्ट सीरीज़ में कम्फी राइड का यूज़ किया था मिडसोल में कुशनिंग का, तो इन शूज़ में भी गाइज आपको कम्फी राइड कुशनिंग का जो यूज़ है वो देखने को मिल जाएगा। देखने में जो शूज़ है वो बहुत ही खतरनाक एंड बढ़िया से लगते हैं एंड रनिंग में भी गाइज ये जो शूज़ है वो आपके लिए बहुत ही बढ़िया जो ऑप्शन है वो रह सकते हैं। अगर Quest 6 या फिर जर्नी रन में कंपेयर करें तो इनका गाइस डिटेल रिव्यू वीडियो जो है वो बनाना पड़ेगा, बट दोनों जो शूज़ है वो बहुत अच्छे हैं एंड दोनों का जो प्राइसिंग है गाइस वो भी आपको आसपास ही देखने को मिल जाएगा। बट अभी के टाइम पे गाइस मैं जर्नी रन को थोड़ा ज़्यादा प्रेफरेंस जो है वो दूंगा। बाकी फिर आप एक बार दोनों शूज़ Quest 6 एंड दोनों को बुला के देख सकते हो, जो अच्छा लगता है उन्हें रख सकते हो एंड जो नहीं लगता है उसे वापस भी कर सकते हो, ऐसा करने का देख सकते हो। बाकी मैं डिटेल रिव्यू वीडियो जो है वो बना दूंगा इन दोनों शूज़ का, बट ये शूज़ भी अभी डिस्काउंटेड प्राइस पे आपको मिल सकता है एंड ये भी अगर आपको पाँच हज़ार के अंदर मिल सकता है तो ज़रूर आप इन शूज़ के लिए जो है वो जा सकते हो। एक बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए जो है वो ये शूज़ रह सकता है। फिर नेक्स्ट है गाइस यहाँ पे नाइकी के Downshifter 13 रनिंग शूज़, बहुत ही पॉपुलर ये शूज़ है, बट बहुत ही कम लोगों को ये जो शू है वो मिल पा रहा है बिकॉज ये जनरली आउट ऑफ स्टॉक ही जो है वो रहता है। अभी भी आउट ऑफ स्टॉक है, मैं लिंक आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको ये फॉर्चुनेटली मिल जाता है तो आप इन शूज़ के लिए जो है वो जा सकते हो। एक अच्छा ऑप्शन है, अगर आप डेली यूज़ करना चाहते हो, रनिंग करना चाहते हो तो एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए जो है वो रहेगा। बट आप स्पेसिफिकली रनिंग के लिए बाय करना चाहते हो तो आप Quest 6 के लिए जा सकते हो या फिर Winflo 10 के लिए जा सकते हो, 11 के लिए जा सकते हो, या फिर जो जर्नी रन है इसके लिए जो है वो जा सकते हो। ये बेटर ऑप्शंस आपके लिए जो है वो स्पेसिफिक रनिंग के लिए रह सकते हैं। अगर आप ज़्यादातर डेली यूज़ के लिए चाहते हो तो Revolution 7 के लिए जा सकते हो, Downshifter 13 के लिए जा सकते हो, या फिर Winflo 10 के लिए जा सकते हो, या फिर Quest 4 5 भी हमारा ऑप्शन है, तो इनके लिए आप जा सकते हो। ये बेटर आपके लिए जो है वो रह सकते हैं, ठीक है। बाकी और भी शूज़ की लिंक आपको जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहाँ पे भी बेस्ट प्राइस मिलता है वहाँ से आप जो है वो ले सकते हो। बट आजियो में काफ़ी अच्छे प्राइस मिल जाते हैं, साथ ही में जो शूज़ है वो भी ओरिजिनल आते हैं, तो कोई टेंशन नहीं रहता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि यहाँ से आप ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से एक बार चेकआउट कर लो, सही डील मिल रही है तो इन शूज़ के लिए आप जो है वो जा सकते हो, ठीक है। इसके अलावा काफ़ी सारे शूज़ के ऊपर डिटेल रिव्यू वीडियो भी बनाए तो वो भी आप एक बार देख सकते हो एंड फिर उसके बाद आप जो है वो बाय कर सकते हो, ठीक है। तो होप सो गाइज आपको ये जो वीडियो है वो अच्छा लगा होगा। इसके बाद गाइज कौन से ब्रांड के शूज़ के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। वैसे गाइज मैं वीडियो बना के आपको जो है वो इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइज, मिलता है ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।